हेलो फ्रेंड्स, welcome back. मैं Achintya Hazra. आज मैं आपको मेरा जो स्टूडियो है उसका सेटअप शेयर करने जा रहा हूँ। मेरा स्टूडियो का सेटअप कैसा है और क्या-क्या मैं इक्विपमेंट यूज़ करता हूँ एंड क्या Art Materials यूज़ करता हूँ, ये सब की जानकारी मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आप एक आर्टिस्ट है या आप एक स्टूडेंट है तो आपको ये ज़रूरत है। आजकल जो भी सिस्टम है ऑनलाइन में है, चाहे आर्टिस्ट हो चाहे दूसरा कोई किसी भी फील्ड में हो, आपको ये ऑनलाइन का जो भी सेटअप है आपको ज़रूरत है। तो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ और शेयर कर रहा हूँ कि क्या Art Materials की ज़रूरत है जो कि मैं यूज़ करता हूँ। और मैं साथ में शेयर करूँगा मेरे स्टूडियो में जो भी आर्टिस्ट का पेंटिंग अभी डिस्प्ले है वो भी मैं शेयर करूँगा, तो देखते रहिए। तो मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा जो कि ये पेंटिंग है मिलिंद मुलिक सर का है, जो कि पुणे में जब ग्रीन वॉश में हम गए थे वहाँ पे सर का डेमो है, काफ़ी ब्यूटीफुल डेमो दिए थे सर ने। तो कलाराम जब ग्रीन वॉश में गए थे उस समय की बात है। उसी समय की और एक पेंटिंग जो कि है संजय देसाई सर के है, बहुत ही प्यारा सा पेंटिंग। तो मैं बहुत खुश किस्मत हूँ कि खुश नसीब हूँ कि मेरे को ये पेंटिंग हम कलाराम के ज़रिए, कलाराम के एक याद के लिए हम इसको अपने स्टूडियो में इसे संभाल के रखा है। कलाराम को, कलाराम के जो भी इस तरह से आर्टिस्ट के जो भी गिफ्ट है हमें हम संभाल के रखे हैं। ये सिकंदर सर के है, जो कि हम जब कलाराम वाराणसी में गया था तब का ये पेंटिंग है, उन्होंने गिफ्ट किया है। तो इसी तरह से कुछ मेरा जो स्टूडियो का कुछ इस तरह से बनावटी है। कुछ राइट साइड में मेरे भगवान की कुछ मूर्तियाँ हैं जो भी आप देख सकते हैं। ये जो वो मूर्तियाँ हैं जो मुझे मेरे स्टूडेंट्स, मेरे मेंटोर्स, मेरे कई बार जो दोस्त लोग मुझे भेंट किया है, वो सारे ये जो है भगवान की मूर्ति वगैरह हैं। यहाँ पे कुछ कलाराम के जो भी आजकल जो भी इवेंट सारे हैं उसके हैं, कुछ आर्मी का है और ऐसे बहुत सारे जो ट्रॉफी वगैरह है। तो, तो मैं अभी दिखाना चाह रहा हूँ कि ये मेरा जो कि सेटअप है, हाँ आप देख सकते हैं आ, कुछ इस तरह से मेरे सामने एक विंडो है, सेटअप है, कंप्यूटर डेस्कटॉप। तो उसके, उसके अंदर से मैं जो भी क्लासेस है वो मैं देखता हूँ। ये जूम मीटिंग के ज़रिए मैं ये क्लासेस लेता हूँ। जैसे कि पिछले लास्ट नाइट को एक क्लास था जो कि फ्लावर्स का क्लास था, कुछ इस तरह से लोटस पॉइंट के ऊपर। तो मैं इस तरह से टैब के अंदर इस इसे देखता हूँ और मैं यहाँ से दिखाता हूँ। तो वहाँ पे आ, जो क्लासेस चलता है, जो स्टूडेंट लोगों के इंटरेक्ट करता हूँ, तो उस उसके ज़रिए। चलिए मैं आ, पहले तो अपना स्टूडियो का जो सेटअप है वो बता देता हूँ कि क्या-क्या मैं इक्विपमेंट यूज़ कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जो कैनन का मार्क टू जो है कैनन 200D आप देख सकते हैं मार्क टू, ये मैं यूज़ करता हूँ। वही नॉर्मल जो लेंस के साथ ही ये बिल्कुल काम करता है, बढ़िया, काफ़ी अच्छा वीडियो के लिए। और इसके साथ एक केबल आता है जो कि वो जो केबल है कुछ उसका जो गेमिंग के कार्ड बोलते हैं, गेमिंग कुछ इस तरह से कहते हैं, एच डी सिक्सटी गेम लाइव ऐसा है। तो आप जो ये ग्राफिक्स कार्ड बोलते हैं इसे, कोई गेमिंग कार्ड बोलते हैं, अभी इसका जो लिखा हुआ आप देख सकते हैं U S B three zero H D capture, capture card भी बोलते हैं इसे। तो इस तरह ये बजट में आपके जैसे आपको आ, अब मैं अमेज़ोन से लिया है, आप अपने हिसाब से बजट के हिसाब से आप अपना ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा उसके रिव्यू चेक करके ज़रूर लीजिएगा। एक कैच कार्ड की ज़रूरत है आपको इस अगर आप कैमरे से यूज़ कर रहे तो। उसके बाद जो है आ, एक मैं माइक यूज़ करता हूँ जो कि मोआनो का है, आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल माइक है और काफ़ी अच्छा, एकदम नॉइज़ बिल्कुल नहीं रहता, किसी को इधर कुछ भी हो जाए कुछ आवाज़ नहीं आता है, कितना भी साउंड चले आवाज़ नहीं आता। वैसे भी मैं साउंड पसंद नहीं करता तो मेरे वैसे ही थोड़ा सा नॉइज़ नहीं रहता यहाँ पे। और ये विंडो में आ, मैं क्लासेस देता हूँ, तो ये कनेक्ट सारे आ, मेरे पीसी से है। ओके, यहाँ पे एक पेन टैब यूज़ करता हूँ, जो भी करेक्शन करना हो तो इस तरह से इस पेन के ज़रिए मैं उसे करेक्शन करता हूँ। जो भी स्टूडेंट अपने होमवर्क शेयर करते हैं तो मैं वहाँ पे जाके वहाँ पे दिख, दिखाता हूँ किस तरह से। यहाँ पे मान लो ये वाइट बोर्ड मैंने निकाला तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे जो भी जो भी पेंटिंग आता है उसके अंदर मैं जो भी करेक्शन बताना है, जो भी कुछ मैंने उनको दिखाना है, वो सब मैं यहाँ पे पेन टैब के ज़रिए मैं दिखाता हूँ। और तो इस तरह से ये है सेटअप। एक जो कैमरा है जो मुझे फोकस करता है जब मैं स्विच करता हूँ कैमरा अपने ओर, तो ये लॉजिटेक का है कैमरा। तो ये भी आप वेबकैम कैमरा ऐसा कुछ लगा सकते हैं अपने खुद के लिए। ओके, अभी आते हैं कुछ Art Materials मैं जो यूज़ करता हूँ। पेपर तो टाइम पे टाइम पे मैं चेंज करता हूँ, जैसे कि कुछ आ, ये जो है बाहोंग एकेडमी पेपर है, बाहोंग आर्टिस्ट क्वालिटी यूज़ करता हूँ कई बार, कई बार मैं यूज़ करता हूँ आर्टिस्ट का बाहोंग का रफ, कई बार मैं यूज़ करता हूँ लाना पेपर भी यूज़ करता हूँ कई बार। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट मैं जो है पेपर यूज़ करता हूँ। और कुछ आर्चेस भी यूज़ करता हूँ। तो कई बार मैं उसे देखता हूँ कि काम के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या काम है, उसके ऊपर डिपेंड करके मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ कि किस तरह से ज़रूरत है। एक बहुत ही प्यारा सा गज़ब का एक स्प्रे है जो कि अमेज़ोन पे अवेलेबल है। और सॉरी मैं बताना चाहूँगा, यहाँ थोड़ा सामान बिखरा हुआ है क्योंकि आर्टिस्ट का तो ऐसे होता ही है थोड़ा बहुत, आप को मालूम ही होगा। तो थोड़ा बहुत ऐसे काम करते करते बिखर जाता है, हर रोज़ संभालो फिर भी बिखर जाता है शाम तक। आ, शाम तक भी नहीं है, आधा घंटे में बिखर जाता है पूरा एक काम करने के बाद। तो मैं स्प्रे की बात करूँ, ये अमेज़ोन में अवेलेबल है, काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी स्प्रे जो है काफ़ी मिस्ट है, जो कि वाटर कलर आर्टिस्ट के लिए काफ़ी ज़रूरत है। यहाँ पे जो वाटर के कंटेनर यूज़ करता हूँ वो ब्रास्टो का है, काफ़ी खूबसूरत है। हालांकि ये दोनों मुझे मेरे एक आर्टिस्ट फ्रेंड है, काफ़ी प्यारा फ्रेंड है, उन्होंने गिफ्ट किया है। तो बट अच्छा है, यूज़ के लिए बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पे एक स्पॉन्ज जो है आप देख सकते हैं, वाटर कलर आर्टिस्ट को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ये स्पॉन्ज। और उसके साथ मैं पैलेट में ये पसंद करता हूँ क्योंकि बीच में स्पेस बहुत अच्छा है, चारों तरफ कलर है, मज़ा आता है। तो काफ़ी मजबूत भी है, ये ब्रस्टो का है, पैलेट यूज़ करता हूँ। मैं जो कलर यूज़ करता हूँ डैनियल स्मिथ का, मिजेलो का यूज़ करता हूँ, और एक आधा कलर जो है कैमल का यूज़ करता हूँ। ओके, तो कुछ ब्रशेस है, ये मैंने ताइवान से लिया था, आ, जो कि आप देख सकते हैं आर्ट सिगरेट करके है। तो अभी मैंने उसके बाद बहुत ढूंढा, लॉकडाउन से पहले मैं ये मिला था मुझे, उसके बाद मुझे अभी मिला नहीं है। अगर कभी मिले तो आपको ज़रूर शेयर शेयर करूँगा। ये एक सिल्वर ब्रश है, काफ़ी अच्छा Natural hair ब्रश है। आ, ये जो आपको बैम्बू और कैलीग्राफी ब्रश देखने को मिल रहा है, ये जो है प्रफुल्ल साबुन सर का सिग्नेचर ब्रश है। और यहाँ पे एक बहुत ही प्यारा सा दा विंची का Mop brush है, काफ़ी मोटा है। और ये दा विंची का flat brush है एक इंची। हालांकि मुझे ये काफ़ी वेट लगता है, आ, या ये तो ठीक है Mop brush ठीक है, बट ये काफ़ी मुझे भारी लगता है, वेट बहुत है, तो मुझे शायद थोड़ा सा और हल्का होने से मज़ा आता। और ये भी कैलीग्राफी जो कि प्रभु सावंत सर का है। ये एक जो Mop brush है जो कि सुपरविजन का है, ये भी काफ़ी अच्छा Mop brush है, इसका भी सेट आता है। एक मैं पेन पेन यूज़ करता हूँ, ये Machanical pencil जो कि आप देख सकते हैं, ग्राफिगर one thousand zero point five Pentel का ये मैं Machanical pencil use करता हूँ, ताकि इससे क्या होता है काफ़ी पतले लाइन होते हैं और वाटर कलर में पतले लाइन काफ़ी अच्छे होते हैं। और इसमें एक सेफ्टी फीचर्स दिया हुआ है कि ये जो आपके आगे का टिप्स है, ये बटन्स है, ये गायब हो जाता है, अंदर चला जाता है। तो ये अच्छा है कि वो गिरने से आपके वो नॉक जो है ख़राब नहीं होगा, ये भी अच्छा फीचर्स है। तो कुछ इस तरह से मैं मेरा जो सामान है मैं यूज़ करता हूँ। और मेरा ये स्टूडियो है। अभी भी बहुत सारे पेंटिंग्स मेरे पास है जो कि फ्रेमिंग में गया हुआ है, तो दुर्गा पूजा से पहले से गया हुआ वो आएगा, जैसे कि बिस्वाल सर का है, गणेश हीर सर के पेंटिंग, विजय विश्वाल सर के पेंटिंग, और भी इस तरह से बहुत सारे जो कि मेंटर आर्टिस्ट है हमारे, उनके पेंटिंग मेरे पास है जो कि फ्रेमिंग के लिए गया हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर शेयर करूँगा। तो थैंक यू सो मच। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मेरा स्टूडियो सेटअप अच्छा लगा और ये बहुत ज़रूरी है कि आ, एक अच्छा सेटअप, चाहे आप स्टूडेंट हैं चाहे आप आर्टिस्ट हैं, जो आपको ज़रूरत है। तो थैंक यू सो मच, बने रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। हर एक पल में आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करूँगा। Thank you so much, tata, bye bye.